प्यारे बच्चों, जार्खन अधिवत परिसत द्वारा आज साइन्स कॉमर्स का इकनॉमिक्स का एक्जाम हुआ है जिसमें हम लोग टर्म वन के कोश्चन पेपर का मिलान कर लेंगे हम लोगों ने कितना सही किया, कितना गलत किया इसका हम लोग मिलान कर लेंगे एक नजर में तो चलिए देखते हैं अपने चैनल एकनॉमिक्स प्लस पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और बैल एकन को दबा कर और नोटिफिकेशन आउन कर ले इसमिर दिये थे और चैन समंदी परिभासा रॉबिस्न दिये थे तो पहला का चौथा उप्सन सही है दूसरा है निम में से किस अर्थवरस्था में नीजी छेतर एवन साजनिक छेतर का सर अस्तितू होता है तो जहां नीजी छेतर मलब नीजी छेतर होगया पुंजी वादी अर्थवरस्था साजनिक छेतर होगया समाज वादी अर्थवरस्था और दोनों जब साथ साथ काम करेगा तो इसको हम लोग मिस्रित अर्थवरस्था कहेंगे तो दूसरा का यहां तीसरा सही है तीसरा है अर्षास में सब्द वेश्टी और समस्ती का परियोग सरवपर्थम किस अर्षास्री ने किया था तो इसको हम लोग बार-बार देख चुके हैं रैगनर फिरिस ने किया था, मॉडल सेट में भी ये दिया हुआ था फिर आपका चौथा नंबर है उत्पादन समभाना वगर का कारण, मूल बिंदू की और अउतल होने का कारण तो उत्पादन समभाना वगर को हम लोग जानते हैं इस तरह होता है और ये है आपका मूल बिंदू, इसकी और अउतल होने के क्या कारण है तो इसके पीछे आपका कारण है बढ़ती सिमान्त आउसर लागत तो चौथा का चौथा उप्सन सही हो जाएगा पांचमा है आउसर लागत का वैकलपिक नाम क्या है तो आउसर लागत को वैकलपिक नाम होता है आर्थिक लागत तो पहला उप्सन सही है पांचमा का चठा आपका है उभोकता वहवार का अध्यन किया जाता है तो उभोकता वहवार का अध्यन हम लोग सुछम अर्सास्त में करते हैं मलब वेश्टी अर्सास्त में करते हैं तो यह चठा का दूसरा हो जाएगा सात्मा है सिमान्त उप्योगिता कैसे निकालते हैं तो सिमान्त उप्योगिता लिकानले का फर्मूला होता है डेल्टा टी यू बटा डेल्टा क्यू तीसरा उप्सन सात्मा का तीसरा सही है आठ्मा है उप्योगिता का क्रम वाचक सिधान किस ने दिया तो क्रम वाचक सिधान हिक्स एवम एलेन ने दिया था और गरना वाचक सिधान मार्सल ने दिया था यहाँ पर आपका आठमा का चौथा हो जाएगा नौमा है उदासीन वक्र होता है तो उदासीन वक्र क्या होता है तो यहाँ पर इसमें कोई कंडिशन नहीं दिया है हर कंडिशन में अलग होता है तो इसलिए उदासीन वक्र मूल बिंद्यों के उनोतोदर और मूल बिंद्यों के उनोतोदर दोनों हो सकता है तो यहाँ तीसर का मांग कम हो जाएगा तो यहाँ पर दसमा का हो जाएगा दूसरा इगारा है बजट रेखा इंगित करती है तो बजट रेखा क्या इंगित करती है मुल्य अनुपात को फिर है पतियस्थापन की सिमांदर इंगित करती है तो पतियस्थापन की सिमांदर इंगित करती है उदासिन वक्र भी कहते हैं तो यहां पर आपका 12 का हो जाएगा तीसरा, तेरा नंबर है यदि उभोकता की आयमे बिर्धी से वस्तु X की मांग कम हो जाती है तो वस्तु X होगी तो वस्तु X क्या होगी? गिफेन वस्तु तो तेरा का यहां हो जाएगा चौथा चौधा है यदि किसी वस्तु की मांग रेखा कीमत Y अच के समनांतर है तो वस्तु की मांग की लोच का मान क्या होगा? तो यहां वस्तु की मांग की लोच का मान आपका हो जाएगा सुनने चौधा का चौथा फिर पंद्रा है उभोकता का संतुलन उस बिंदू पर होता है जहां तो मार्सल के नुसार ये है मुल की रेखा ये है सिमान तुपितर जहां पर ये आपस में मिलते हैं बराबर होते हैं वहीं पर संतुलन होता है तो यहाँ पर पहला आपका option जो है सही है, सिमान तुप्योगिता बराबर मुल्य, 15 का पहला हो जाएगा 16 नमबर question है, गिफिन बस्तूअ के लिए कीमत मांग की लोच होती है, तो कीमत मांग की लोच होती है धनात्मक 17 है, दो साधन, स्रम, L और पुंजी, K के लिए उत्पादन फलन का स्वरूप होगा, तो इसका स्वरूप क्या होगा, पहला Q बराबर function of L, K 18 है, उत्पादन के साधन क्या है, तो सभी है, भूमी, स्रम, पुंजी, परबंद, साहस, ये सभी उत्पादन के साधन है, तो इसमें चौथा option हो जाएगा, 18 का चौथा इनमें से सभी 19 है, जब कुल उत्पादन अधिक्तम होता है, तब सिमानत उत्पादन, ये तो model question में भी था और बहुत बार हम बता भी चुके हैं, इसका वाजाएगा सूननी होती है, जब कुल उत्पादन अधिक्तम होता है, तो सिमानत उत्पादन सूननी हो जाती है 20 नमबर question है, वा कौन सा समय है जिसमें उत्पादन के सभी साधन परवर्तित किये जा सकते हैं, तो ये भी बहुत बार बता चुके दिरकाल में क्या होता है, सभी साधन परवर्तित सील होता है 21 नमबर question है, सम उत्पाद वर्त का परतेग बिंदू दो साधनों के वैसे संयोग को दर्साता है, जो वस्तू की क्या है, तो सम उत्पाद है, मलब समान उत्पादन यहां हो जागा 21 का दूसरा समान मात्रा का उत्पादन करते हैं, तो 21 का हो जागा दूसरा 22 है आपका, परतंसील अनुपाद के नियम के नुसरार एक विवेकसील उत्पादक उत्पादन के किस अस्तर पर उत्पादन करना चाहता है, यह भी कई बार बता चुके हैं, यह दूसरी अवस्ता में उत्पादन करना चाहेगा, इसलिए 22 का हो जागा दूसरा 22 का दूसरा, 23 में हम लोग जाते हैं, अल्ब काली नौसत लागत वकर का अकार कैसा होता है, तो यह भी हम लोग बहुत बार देख चुके हैं, यू अकार का होता है, तो 22 का हो जागा तीसरा 24 है, कुल लागत टीसी, कुल इस्थी लागत टीएपसी और कुल परतन सील लागत टीवीसी के संबन में कौन सा कथन सत्य है, यह मॉडल कोस्चन में आपका था, इसमें आपका दूसरा उप्शन है, टीसी बराबर टीएपसी पलस टीवीसी होता है 25 है फर्म के संतुलन में होता है तो फर्म का संतुलन का बहुत बार हम देख चुके MR बराबर MC जब होगा तो फर्म का संतुलन होगा तो पचीस का हो जाएगा पहला 26 है सम विछेद बिंदू तब उत्पन होता है जब तो ये कब उत्पन होता है जब TR बरावर TC होता है तो 26 का हो जाएगा पहला 27 है पूर्ति अपने लिए मांग स्वाइम ही उत्पन कर लेती ये कथन किसका है तो ये आपका है जे भी से का तो 27 का हो जाएगा चौथा 28 है यदि किसी वस्तु की कीमन में 40% की विर्धी हो परन्तु पूर्ति में केवल 10% की विर्धी हो तो ऐसी वस्तु की पूर्ति होगी तो ऐसी वस्तु की पूर्ति होगी आपका बेलोचदार 28 का हो जाएगा यहां तीसरा 29 है आपका मांग आधिक की स्थिती तब होती है जब तो क्या होती है जब पूर्ती की तुलना में मांग अधिक होती है तो यहाँ पर आपका हो जाएगा 29 का 30 अब 30 नमबर को अच्छन है 30 बजार में वस्तू विभेत पाया जाता है तो 30 का यहाँ पहला हो जाएगा 31 है एक पुन परत्योगिता बजार में सभी फर्म किस परकार की वस्तू का उत्पादन करते हैं तो यहाँ 31 का हो जाएगा समरूप वस्तू का उत्पादन करते हैं 31 का दूसरा 32 है एकाधिकार के अंतरगत AR वक्र और MR वक्र में क्या संबंध होता है तो AR greater than MR होता है 32 का हो जाएगा पहला 33 नमबर कोस्चन है किस परकार की बजार सनचना में किसी वस्तु का एक और केवल एक उतपादक होता है तो यह हम लोग अच्छी तरह से जानते हैं यह होता है एकाधिकार में तो 33 का यहाँ हो जाएगा दूसरा 34 है एक विक्रेता को 6 रूपिया परती इकाएं कीमत पर किसी वस्तु की 50 इकाएं की विक्री से प्राप्त कुल आगम की रासी क्या होगी तो कुल आगम मलब TR तो आपका चौथा ओप्सन सही है 300 इसका एंसर हो जाएगा 35 नंबर कोस्चन है निम्न में से कौन सही है तो यह एक फॉर्मूला है यह पहला ओप्सन सही है AR बराबर MR ब्रैकेट में E बटा E मैनस 1 होता है तो 35 का पहला हो जाएगा 36 है आपका MR परदसित किया जाता है तो MR का फॉर्मूला क्या होता है पहला डेल्टा TR बटा डेल्टा Q 37 है एक फर्म का मांग वक्र पूर्ण लोजदार होता है तो ये क्या होता है किस में तो पूर्ण परतियोगिता में ये पूर्ण लोजदार का वक्र है तो ये पूर्ण परतियोगिता में होता है 37 का पहला 38 है बजार में वस्तू की कीमत उस बिंदू पर निधारित होती है जहां तो हम लोग अच्छा से जानते हैं जहां मांग पूर्थी आपस में बराबर होती है वहीं पर वस्तू का मुल का निर्धानन होता है तो यहां पर आपका पहला उप्सन है वस्तू की मांग बराबर वस्तू की पूर्थी तो 38 का यहां हो जाएगा पहला 49 है नीचे दिये गए फर्म के लिए सीमांत आगम अनुसूचि में वस्तू की पाँच हिकाएं के उतपादन से कुल संप्राप्ति क्या होगी तो यहां मात्रा दिया हुआ है सीमांत आगम दिया आपको कुल आगम पूछ रहा है कुल समप्राप्ति पूछ रहा है तो इसको लिका लें कैसे जैसे यह 12 में 10 को जोड़ देंगे 10 में 8 को जोड़ देंगे 8 को 6 में जोड़ देंगे 12 और 10 को जोड़ देंगे तो आपका कितना हो जाएगा एक और एक दो हो गया और 22 हो जाएगा 22 में 8 को जोड़ देंगे तो 30 हो जाएगा 30 में 6 जोड़ देंगे 36 और 36 में 4 को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा 40 तो यहां हमको पूछ रहा है अनुसूचिम वस्तु की पांच हीकाई की उत्पादन से कुल संप्राज तो पांच हीकाई में कितना जा रहा है 40 तो यहां पर चौथा उप्सन आपका सही है 40 और लास्ट कोस्टन है बजार मुल पाया जाता है तो बजार मुल पाया जाता है कहा अल्पकालिन बजार में तो 40 का हो जागा पहला तो उमीद करते हैं आप लोगों का एक्जाम अच्छा गया होगा आप लोग बेहतर कियो होंगे अब आग्या दीजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत